हाँ तो मेरे प्यारे बच्चों एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे और आपके यूट्यूब चैनल जाए महादेक एडमी लाइनिंग प्रोग्राम में और जैसा कि आप लोग ने वेक्टर पूरा पढ़ लिया है ठीक है वेक्टर पूरा हमने नुमेरिकल लग वह त्योर पूरा कूर्स आपको पढ़ाने वाले हैं ठीक है तो आप लोग अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो चलिए आज हम लोग कुछ अच्छे-च्छे कोश्चन करेंगे और यह कोश्चन मैंने अपनी तरफ से लिए हैं ऐसे को सेलेक्ट किया है जिससे आप लोग थी तो क्योंकि का रण्ड के आपके पास अलोग अलग पूंगी आगर मा लीजे किसी को दिक्कत होती है को kौशन नहीं आता है तो आप इस वाट सब नंबर फे ठीक है यह है कि वाच्छ अप नंबर पे आप लोग वाच्छआ अप कर दिए मेरा वाट सब नंबर है ठीक है वाटसअप करिए कि फोन मत क्या करिए आप लोग फोन करने को जैसे मैं थोड़ा मैं डिस्टर्ब हो जाता हूं आप लोग जो भी चीज़े हो इसमें वाटसअप कर दीजिए को वाटसअप जरूर देख लूँगा ठीक है चलिए आते हैं पहला कोश्चन मैंने आपके स्क्र पी वा टूपी का परणामी आर है यदि पहले बल को दो गुना कर दें तो परणामी दो गुना हो जाता है तो बलों के मत दिखा कौन क्या हो ठीक है यहाँ पहले बल का नाम हम दे देते ए जो कि कितना दिया गया है ठीक है और दूसरा बल का नाम दे देते हैं भी जो कितना तो पी दिया गया है अच्छा दो बलों के दो सदिस्यों के परिणामी के लिए आपने सूत्र पढ़ा आर स्कॉाइर इसकॉाइर प्लस प्लस बी स्कॉाइर प्लस टू अभी कॉस थीटा मैंने आपको समांतर चतरों दोनों में यह फार्मला प्रूब करके दिखाया था तो य बी की जगा टूपी रखो और एक जगा टूपी रखो दूपी रखो इंटू कॉस थीटा रखते लुए च Whew कि थीटा क्या है ए और बी बेंगल यह दो लुए टूपी के बीच का कॉण जो क्या हमसे पूछा गया है तो आर स्कॉाइर बराबर आ जाया गा भाई नाइन पी स्कुर्ण प्लस 4P स्कुर्ण यहां हो जाए 2 3 6 6 6 12 12 P स्कुर्ण इंटू कॉस थीटा आर स्कुर्ण के एक वैलू मिल गई यहां से मुझे 13P स्कुर्ण प्लस 12 P स्कुर्ण कॉस थीटा एक्वेशन नमबर फस्ट मान के छोड़ देना इसको आगे क्या कह रहा है यदि पहले बल को दो गुना कर दें पहले बल को कितना कर दें भाई दो गुना कर दें तो परिणामी दो गुना हो जाता है तो बलों के मद कौन बताओ तो सर्त इनकी यह है कि पहले बल को कितने गुना करना दो गुना करना है तो चलिए मैं पहले बल को दो गुना कर देता हूं लिखेंगे इनकी छरता नुसार सरता नुसार जो पहला बल यह है पहले कितना था थ्री पी था इसको दो गुना कर दिये तो कितना हो गया भाई सिक्स पी हो गया दूसरे बल को मत छेड़ना दूसरा बल वही रहेगा 2P और नया परणामी R-S माल लेते हैं और ये परणामी क्या है पहले बाले परणामी का दो गुना पहले R थाप कितना हो जाएगा 2R हो जाएगा तो बताओ यहां R-S के स्क्वाइर के लिए फार्मला लगाओगे A स्क्वाइर प्लस B स्क्वाइर 2AB कॉस थीटा अच्छा एक चीज और देखो केवल पहले बल को बदला गया है परणामी बदल गया है बीच के अंगल चेंड नहीं किया गया है थीटा नहीं डिस्टर्ब करेंगे ठीक है R-S की जगा बदार मैं 2R रखूंगा P-Square लगाएंगे एक जगा मुझे 6P रखना पड़ेगा Square लगाएंगे B की जगा वही 2P रखना का Square लगाएंगे एक जगा 6P रखेंगे और B की जगा 2P इंटो कॉस्ट थीटा भाईया इसको कैलकुलेट करो रहा हम से ये कितना आ जाएगा 4R-Square आ जाएगा बराबर में आ जाओ क्या मिला 36P-Square प्लस 4P-Square मिलेगा 36P-Square प्लस का 4P-Square प्लस ये कितना आ जाएगा 2 छंगे 12 दूनी 24P-Square 24P-Square कॉस्ट थीटा अच्छा R-Square का मान हमने equation number 1 में निकाल लगका है कितना निकाला 13P-Square प्लस 12P-Square कॉस्ट थीटा समीकर नंबर 1 से R-Square का मान लग देंगे कितना रखेंगा R-Square का मान 13P-Square प्लस 12P-Square कॉस्ट थीटा 13P-Square प्लस 12P-Square कॉस्ट थीटा बराबर में है 36P-Square प्लस का 24P-Square कॉस्ट थीटा अराम समझना question एकदम हलुआ बना देंगे अच्छे label के question है लेकिन यह सब जितने आभी आज मैं करवाने वाला हूँ तो 13 चोको 52P-Square हो जाएगा प्लस हो जाएगा 12 चोके 48P-Square कॉस्ट थीटा बराबर 40P-Square प्लस 24P-Square कॉस्ट थीटा तो बच्चा एक काम करो कॉस्ट थीटा वाले एक तरव या तो P-Square हैगा कैंसिल कर देना 43P-Square बचेगा प्लस का 24P-Square इदर आएगा माइनस का 24P-Square थीटा हो जाएगा बराबर 40 माइनस प्लस का बावन उदर जाएगा माइनस का बावन तो यह चोबिस से 24P-Square गटाओ 24P-Square थीटा बराबर आगया माइनस मा प्लस मा आगया और 40 से 22 गटाओ माइनस का 12 कौस थीटा की वैलू आएगी माइनस 1 बाई 2 और यह मान होता है कौस 120 डिगरी का थीटा हो गया बताओ कितना 120 डिगरी तो मद्ध का कौड यानि बीच का कौड कितना हो जाएगा 120 डिगरी समझे माया आप लोगों को नोट का लीजिए कौस्चन भी लिख दिया हूँ उसका पूरा सल्यूशन भी ठीक है प्लूम नोट का लीजिए तो फिर आगे बढ़े बढ़े आगे चलिए आसान सवाल था ना देखने में बड़ा खतर नाग लग रहा था लगा ने समझे में नहीं आया कैसे लग गया क्योंखे वर इसके नुमेरिकल के लिए दो इससल क्लास आपको दी है ठीक है चलिए इसके नागे दोसरा कोश्चन मैं आपके सामने लिख रहा हुँ यह दिया गया यह दि बिन्दू 1 का इस्थित थिस दोसरा कोश्चन यह है यह दि बिन्दू ऐ का B का इस्थिस सदिस तुम लोग भी लिखते रहो ना लाई को बैठे ना रहो इस्थिस सदिस ये दिया गया है 5I कैप प्लस 6J कैप प्लस 7K कैप ठीक है, फ्लस 4K कैप प्लस 4K कैप तो कह रहा है, वेक्टर A B वेक्टर A B का परिमाण ग्याद कीजिए आपको ग्याद का करना है A B वेक्टर फाइंड करना है वा A B वेक्टर का परिमाण ग्याद करना है ये दो चीज़े आपको ग्याद करनी है ठीक है? ये मेरी राइटिंग थोड़ा सुन्दर है और इस उन्दर्ता के साथ थोड़ा आप लोग जो है मैनेच करिए चलो भाई आजाओ सबसे पहले क्या निकाला वेक्टर A B और वेक्टर A B का परिमार तो पहले हम आप से बता दे इस्थिस सदिस क्या होता है इस्थिस सदिस इसको तोड़ा समझ लो कहीं अलग से समझ लेना ये हमारे एक्स अच और वाई एक्ष है एक्स वाई तल पर ये भाई ओर इजन पॉइंट होता है जिसे मूल बिंदु कहते हैं मालो ये बिंदु A है तो बिंदु A को मिलाने वाला सदिस या कहें बिंदु A की स्थिस बताने वाला सदिस वेक्टर O A जो हमने यहाँ पर ड्रा किया है O से किधर की और A की और ये कहलाएगा बिंदु A का स्थिस सदिस क्या कहलाएगा बिंदु A का स्थिस सदिस को कहेंगे A का स्थिस सदिस पोजीशन वेक्टर इंगलेस में बोलते हैं ठीक है अगर मालो यहां पर एक कोई पॉइंट B ले ले तो बिंदू O से B को मिलाने वाला सदिस ठीक है यानि वेक्टर O B जो होगा यह कहलाएगा बिंदू B का इस्थित सदिस ठीक है अच्छा मालो A का इस्थित सदिस और B का इस्थित सदिस दिया हो तो आप A B कैसे निकालोगे कैसे क्या निकालोगे A B A B या B कैसे निकालोगे समझना बहुत आसान सा तरीका बताने माला हो तुम लोग को जैसे आप लोग एक triangle ला होता भाया vector में समझ लो पहले ये vector एक triangle है A, B, C अगर मालो इसकी direction A to B हो A से B की हो इसकी direction B to C हो B से C की हो और इसकी direction C to A हो C से A की हो तो vector A, B plus vector B, C plus vector C, A का मान होता है 0 मलब जहां से चले अगर वहीं पे आ जाते हो A, B, B, C, C, A तो इसका मान क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा अच्छा इसमें एक बार तो समझ दो और एक चीज़ याद रखना अगर मान लो इसी में मैं इसको थोड़ा सा आगे calculate करता हूँ A, B vector plus B, C vector बराबर लिखें तो माइनस का C, A vector आएगा बताओ भाई, plus का C, A था उदर गया माइनस C, A तो मिल लाएगा A, B vector plus B, C vector बराबर A, C vector कह सकते हैं देखो C, A का मतलब है C से A की और और A, C का मतलब है A से C की और तो cable मतलब change वो माइनस से plus कर देने पर direction change होगी magnitude change नहीं होता है अच्छा, इस condition का अगर हम चित्र बनाए ये वाले में देखो A, B vector है, मतलब A से B की और A रो लगा देंगे फिर उसके बाद B, C vector है मतलब B से C की और लगा देंगे बराबर में A, C vector है A से C की और तो यहाँ पे देखो क्या है A, B, B, C, बराबर A, C यहाँ पे क्या था A, B, B, C, C, A बराबर 0 अगर मतलब सब एक ही direction में मिल लाए हो तो total कितना आना 0 और अगर मालों दो एक direction में तीसरा अलग direction में है तो A, B, B, C, इस गस्टू क्या हो जाएगा A, C हो जाएगा यह समझ माया है यहाँ पे अब आप थोड़ा इसको समझना गौर से यहाँ पे क्या है यहाँ पे O, A, A, B बराबर O, B होगा भाई नहीं समझे O से A देखो A से B देखो अब यह B से O होता तो 0 कर देते लेकिन यह O से B है तो यहाँ पे आप कहोगे O, A बेक्टर प्लस A, B बेक्टर एज उकोस्टू O, B बेक्टर बताओ भाई समझ मारा न अब यहाँ से A, B बेक्टर अगर फाइंड आउट करें तो कितना आ जाएगा O, B बेक्टर माइनस O, A बेक्टर ठीक है यह तो बेक्टर A, B बराबर क्या आ गया O, B माइनस O, A O, B माइनस O, A का मदलब B का सदिस B का सदिस माइनस बताओ क्या A का सदिस B का सदिस माइनस क्या A का सदिस और यह किसका मान है बेक्टर A, B का मान है अगर माल लो मैं आपसे ऐसे समझो वेक्टर A B बराबर क्या रहा? B का सदिष, मैंनस A का सदिष जैसे माumed लीजी hai, मुझे 2.P और Q का पोजीशन वेक्टर दिया हो 2.1 P हो दुसरा point Q हो उनका पोजीशन वेक्टर दिया हो और मुझसे पूछ ले P Q वेक्टर क्या होगा? तो मैं लिखूंगा क्यू का स्थिस सदिस माइनस पी का स्थिस सदिस बास समझ महा रही कि नहीं भाई अगर मालोग पी क्यू बेक्टर पूछा है तो क्या हो जाएगा क्यू का स्थिस सदिस माइनस पी का स्थिस सदिस और अगर मालोग वेक्टर क्यू पी निकालना हो तो बत रफ कर दो इसे मैं रफ कर दो दो चलो नोट कर लिए अपर इसलों कोपचे महट जाते हैं किनारे में क्यों तुम लोग नोट नहीं करते हो नालायक को सोचतर हो ये क्या करेंगे जान करके सब चीछ का कुछ न ner न कुछ महत तो होता है कभी-कभी सवालों में आ जाता है कि इस्थिस सदिस ये हैं, इस्थिस सदिस वो हैं बच्चा का तसरा आप तो इस्थिस सदिस पढ़ाए नहीं है सब पढ़ाएंगे बच्चो का है प्रसानौ तो यहाँ पे दिया गया है एक व्यादी बिंदू A का इस्थिस्त अदिस तो A के इस्थिस्त अदिस को बच्चो किस से लिखोगे अगर original point के respect में ले रहे हो तो O A से लिखेंगे बराबर कितना दिया भाईया 2 I cap प्लस का 3 J cap प्लस का 4 K cap उसके बाद बिंदू B का स्थिस्त अदिस यानि हम अगर O के respect में लिखेंगे तो O B बराबर लिखेंगे कितना दिया है 5 I cap प्लस का 6 J cap प्लस का 4 K cap ठीक है यह अब आप से पूछा गया vector A B का मान क्या होगा vector A B का मान क्या होगा अब भी जिव मैंने आपको बताओ उसी के base पे बोलो A B vector निकाल लए हो तो B के position vector से क्या गटाओगे भाई A का position vector मतलब यह बराबर होगा O B माइनस बताओगे इसके O A के अब O B का मान यह आपके सामने लिखा है 5 I cap प्लस 6 J cap प्लस का 4 K cap माइनस करोगे Sub kitchen मतल लाएंगे 2 I cap माइनस का 3 J cap माइनस का 4 K cap 4 K cap से 4 K cap cancel कर दे अब बताओ 5 I cap से 2 J I cap माइनस करोगे तो कितना बचेगा 3 I cap बचेगा 6 J cap से 3 J cap माइनस करोगे तो 3 J cap बचेगा यह बताओ किसका माना गया Vector A B का तो एक तो आप से पूछा था वेक्टर a b बताओ और दूसरा पूछा था वेक्टर a b का परिमाण बताओ यानि आपको बताना केवल a b का मान क्या होगा तो मैंने आपको परिमाण निकालने का तरीका बताए था बता दो नोट कर लीजे आप लोग इस क्वेश्चन को फिर मैं आगे बढ़ता हूं ठीक है नोट कर लिए वीडियो रोग लिया करो अराम से नोट करते रहा करो बगल में खाड़े रहें हमको भी देखते रहा करो ठीक है वैसे भी हम पढ़ाने आते हैं तो पता तीन चार सो ग्राम धेरन लवली लगा के आते हैं क्योंकि तुम लोग को अगर सुन्दन नहीं लगेंग तीसरा कुश्चन पहले कुश्चन लिख देता हूँ दियाग्या किसी कण पर तुम लोग भी लिखना सुरू हो जाओ भाई साथ सा लिखा करो किसी कण पर फोर आई कैप प्लस जे कैप न्यूटन का बल लगा कर बल लगा कर कह रहा है वस्त को थ्री आई कैप प्लस टू जे कैप वस्त को थ्री आई कैप प्लस जे कैप मीटर से किस्थती पर बिस्थापित किया जाता है किस्थती तक बिस्थापित किया जाता है फिर आगे दिया आप बल दोरा किये गए कार की गड़ना कीजिए कुश्चन में आप से पूछा गया है बल दोरा किये गए कार की गड़ना कीजिए किये गए कार की गड़ना कीजिए ये कुश्चन आपके सामने लिखा हुआ भाई ठीक है चलिए करते हैं तो यहाँ पे देखो बले F का मान दिया गया है, 4I कैप, प्लस का J कैप, उसके बाद दिया गया, पहले वस्तु इस पोजीशन पे थी, और बाद में उसको विठापित करके कहां ले जाया गया, 14I कैप, प्लस 13J कैप, मालो यह वाला जो पोजीशन वेक्टर है, यह है R1, क्य दूसरा जो पोजीशन दी है, कि यहाँ पे ले गये, उस पोजीशन वेक्टर को हम नाम दे देते है R2, बराबर कितना भही है, 14I कैप, प्लस का 13J कैप, अच्छा गर मालो R1 वेक्टर पता है, तो हम विस्थापन अगर R1, R2 का मान निकाले, R1, R2 का मान, जो कि यहाँ पर पोजीशन वेक्टर माइनस R1 का पोजीशन वेक्टर, मतलब इससे इसको माइनस कर देंगे, तो 14I कैप से 3I कैप गया, बचा कितना 11I कैप, 13J कैप से 2J कैप, गटाओगे कितना बचेगा 11J कैप, बता यह क्या गया, इसका विस्थापन, और यह क्या दिया गया, बल, और विस्थापन, पूछा क्या है, किये गए, कार की गड़ना कीजिए, बल और विस्थापन के गुड़न फल से कार प्राप्त होता है, लेकिन कार यह का दिस रासी है, तो यहाँ पे कहुं सा प्रोड़क्ट लगाओगे, डाट प्रोड़क्ट, तो W जुकस्टू मैं यहाँ लगाऊंगा, एफ डाट एस, अब बता एफ का मान कितना है, फूर आई कैप, प्लस का जी कैफ, डाट, जी एस का मान कितना है, ग्यारा आई कैप, प्लस का ग्यारा जी कैफ, तो इसको गुड़ा उड़ा करा लो भाई, ग्यारा चोक, डाट प्रोड़क्ट मैं तो जानते ह चवाल इस कितना हो जाए बहुत जाए कितना हो गया पच पन जूल समझ माया सबके ठीक बहुत आसान सा सवाल था नोट कबल लो तुरन तुम-द लोगता को आगए बढ़ें आगे बढ़ें रख करते इसको इठाव दे चलिए चाओथा गुश्चन इसके बार लेते हैं इसी तरह सब कोश्चन लगाते रहेंगे और तुम लोग मन लगा के पढ़ते रहोगे ठीक चौथा कोश्चन और अपनी बुक में खोज-खोज के सवाल लगाना अच्छे-च्छे कोश्चन लगाओ को टफटाफ कोश्चन लगाओ चलिए इसके बाद मैं कोश्चन नमबर लेता ह गराए दो सदिसों वेक्टर A वा वेक्टर B के योग वा अंतर परस्पर लंबवत है यह सवाल है हमने बोलन है सिद्ध करो दोनों सदिस परिमान में बराबर होंगे यह हमें प्रूब करके लाना क्वेश्चन में चलिए यह कुशन देखते हैं क्या दिया वेक्टर वेक्टर वीका योग वंतर यानि वेक्टर ए मतला बर्पेंडिकुलर हैं तो डाठ प्रोड़क्ट क्या होगा जीरो हमने बताया चलिए कहता है तो दाठ प्रोडक्ट को jiro करते हैं और जब में क्या करेंगे वेक्टर प्लस वेक्टर वेक्टर बी का बेक्टर A minus vector B के साथ dot product को क्या कर देंगे 0 अब बता भीया इसका गुड़ा कराएं तो मिलेगा vector A dot vector A फिर इसका इसके साथ मिलेगा minus vector A dot vector B इसका इसके साथ क्या मिलेगा vector A dot vector B plus में फिर इसका इसके साथ क्या मिलेगा vector B dot vector B plus to 0 ये देखो दोनों कैंसिल हो जाएंगे planes क्वाई होगा कैसे होगा किसी सदीस साथ जात पुल कर ब्राबर होता है यह माइनस Kार होगा बराबर जी रो तेश्कॉर बराबर किसके आ जाएगा बी स्कॉइर के तेने बराबर किस आजाए भाई यह ठीक है चौथा कुश्चन भी आप लोग नोट कर लो बहुत आसान सा सवाल था आया समझ में तो चलो देख लेते साक्षिन नंबर पांच क्या है मैं कुश्चन बोलना हूं आप लोग कुश्चन जरूर नोट कर लिया करिये साथ में यह यह गास के रोलर य 50 नूटन के बल से खींचा जाता है के बल से खींचा जाता है बहुत आसान सा सवाल है यह वह से खींचा जाता है यदि हत्था 36 के 30ट का कोण बनाए तो question करा तो बलके 36 वा उर्द घटक तो बलके 36 वा उर्द घटक ठीक है वेक्टर आरेक बनाकर ग्याद कीजिए ठीक चलो बहएं बहुत आरामचा लगाएं बह्या मालो यह एक रूलर है यह घासका एक रूलर है इसमें एक हत्था लगा हुआ यहां पर यह मालों एक हत्था लगा है क्या कह रहा है इस पर पचास न्यूटन का बल लगाया जा रहा है किता बल लगा रहा है पचास न्यूटन का बल लगाया जा रहा है ठीक है और 36 से 30 संस का कॉन बना है बल जो है 36 की दिसा यह 36 जो हुता है यह क्या है छैटीज है ठीक है इससे कितने डिगरी का कुण बनाए तीस अंसका तो कह रहा है बलके छैटीज वाहूर दो घटक वेक्टर आरेक बना कर ग्याद किजिए तो यहां पर हमारी एक बना लेते हैं यह ऐसे और इदर वाला जो घटक आएगो यह फवन है और इदर व ठीक है इसका मान किस के बराबर होगा बही क्यां पचास कॉस्टति के बराबर बताये चोंत कयंतर करों 85 85 75 75 75 75 85 85 85 तो बता कितना आ जाएगा 36 घटक क्या आ गया 36 घटक ठीक है यह अफवन का मान आ गया 43 दसमलो तीन न्यूटन यह इसके बाद अगर हम इसके उर्द घटक का मान निकालें किस का मान निकालें उर्द घटक उसको हमने क्या दिया यह अफटू और उर्द घटक परपेंडिकुलर होता है जो कि कौन रिप्रेजेंट करता है साइन तो यह अफटू का जो मान होगा बच्चा वो होगा 50 साइन 30 के बराबर और साइन 30 का मान तयार जानते होगे एक बटा दू कैंसिल कर लो कितने न्यूट तो इसके उर्द घटक का मान हो जाएगा पचीस ने उठाने और छायती घटक का मान होगा तिरा लिदे समलो तीन न्यूट समझ माया क्यों आगे है रफफ कर दे आगे बढ़े फिर चलो मिटा देते इसको भी नोट कर लिया करो कोश्चन सब चित्र बनाकर लगाना था सव तो हमने चित्र बनाकर ही लगाया है तुम लोग को समझ भी आया है ठीक है और कोई समस्या हो कुछी ना समझ माया तो पूछ भी लिया करो ठीक भाई चली अगला कोश्चन देखते हैं अचा हां और मल लगा गए पढ़ना अपनी साभी जो भी किताब हो तुमारे पास किता आपको अच्छी तरह से पूरा सौल किया करो कुमन लगा गए पढ़ो फिजिक्स में धेर सारे कोश्चन लगाया करो अगला कोश्चन नंबर दिया गया है छटवा कह रहा है वह सर्त बताओ कोश्चन आप लोग लिग लीजी सर्त बताओ जिसमें जिसके लिए जिसके ए डॉट बी का स्क्वायर बराबर ए बी के होगा बराबर ए स्क्वायर बी स्क्वायर के होगा इसके लिए सर्त हमें बतानी है तो बहुत सिंपल है भया इसे को सॉल कर लो बस ए डॉट बी का फार्मला क्या होता बताओ बच्चा ए बी कॉस थीटा पे स्क्वायर लगा दे बराबर में A square B square है तो बताओ ये क्या आएगा A B cos theta का square A square B square cos square theta आएगा बराबर A square B square ये दोनों cancel हो जाएंगे तो बताओ cos square theta की value आगई बताओ कितना 1 और cos में 1 किसकी value होती है या तो 0 degree की और या तो हम इसे लख सकते हैं 180 degree पर तो मलब जब theta का मान 0 हो या 180 हो तो A dot B का square बराबर A dot vector B का square बराबर A square B square होगा हलवा सवाल था कुछ था ही नहीं इसमें ठीक है नोट करो सब लोग नोट कर लिए चले आगे बढ़े क्यों बढ़ी चलिए छटमे के बाद सत्मा सवाल देख लेते हैं रोग लिया करो वीडियो एक मिनिट के लिए कॉस्चन लगने के तुरंत बाद नोट करो ठीक है और अच्छी से फेर बना लो साथवा कॉस्चन देखो क्या दिया गया है कह रहा है यह साथवा कॉस्चन है कि मैं इसको लिखता हूं तो है तीन सदिस अ वैक्टर बेक्टर बी प्लस वैक्टर सी यह कॉस्चन वाल रिमाल जो हैं पांच चार कामाः दू न मेंद तो तो सब्सक्राइब एक के बीच का बता है तो मैं मैंने पिछले वीडियों भी करवाया था, एक कोशन आज फेर से लेकर आए हूँ, थोड़ा राम समझना, देखो भाईया यहाँ पे वेक्टर A, B और C के परिमान दिये हैं 5, 4 और 2, वेक्टर A का परिमान मलब A का मान है 5, वेक्टर B का परिमान मलब B का मान है 4, वेक्टर C क परिमादल C का मान है दो, सर्थ आपको दी है कि वेक्टर A बराबर है बताओ कि इसके वेक्टर B प्लस वेक्टर C के, ठीक है, अच्छा इसमें एक बात याद रखना, जब भी जिस दों के बीच का कौन पूछे, उनको एक तरफ रखो, वांकी लोगों को एक तरफ, यहाँ प इसे बाद आप दोनों पच्छों पर वर्ग लगा देना, इसक्वाइर कर देना, तो यहाँ पर हो जाएगा, वेक्टर A का स्क्वाइर, प्लस वेक्टर C का स्क्वाइर, माइनस टू वेक्टर A, डॉट वेक्टर C, बराबर वेक्टर B का स्क्वाइर, ठीक है, वेक्टर A क का फार्मला होता A C cos theta अच्छा यहां पर यह थीटा बताओ क्या है तो वेक्टर A dot vector C का फार्मला लिखो ना A C cos theta तो यहां theta होगा vector A vector C के बीच का कोण जो कि हमसे question में पूछा है अब इसी तरह मुझे जब B और C के बीच का अंगल पूछा होता तो यहीं पर मैं square कर देता और वहां पर आता two vector B dot vector C फिर हम उसको लिखते two B C cos theta तो थीटा किसके बीच का अंगल हो जाए तो वेक्टर B और वेक्टर C के बीच का पूछे उनको एक तरफ करके square कर देना question खतम हो जाएगा वेक्टर B का square केवल B square हैगा अब बताओ A square करोगे तो पचीस C square करोगे तो चार A का मान है पांच C का मान है दो into cos theta बराबर बताओ B का मान 4 का square का हैगा 16 समझ माया ना भाई पचीस चार कितना हो गया बोलो 29 हो जाएगा माइनस यह जाएगा पांदूनी दडूनी 20 ठीक है 20 cos theta बराबर में कितना आपका 16 अभी विद भी कोस्थ ठीटा बराबर हो पूछे तो इन दो नों के यहीं पे स्क्वार कर दो ए और बी के बीच के पूछे तो बी को इधर लेके चले आओ कर लोगे न इस तरह सवाल ठीक है चलो रफ करता हूं फिर आगे चलते हैं दो कोश्चन अभी और करवाने मुझको ठीक है इसको मिटा देते हैं आप लोग नो और दूसरी बार तो वहाँ पे तुमको नोट्स वगरा भी मिलती रहेंगी ठीक है कोश्चन सीट भी मिल जाएगी सब कुछ वहीं से मिल जाएगा चलो आजाओ भाई इसके बाद सवाल लंबर हाँ आठ हुआ क्या ले रहें देखना सवाल थोड़ा सब दो कोश्चन अच् वेक्टर ये बराबर वेक्टर ये बराबर थ्री आई कैप प्लस टू जे कैप माइनस के कैप हो वह वेक्टर भी बराबर ये दिया गया है बारा आई कैप प्लस फाइट जे कैप माइनस फाइब के कैप हो तो इन पर लंब सदिस का मान गयात कीजिए तो कोश्चन में पू स्टिस का मान बता हूं लंब वेक्टर का मान बता हूँ यह लंब साथ इसका मान बता हूँ ठीक है तो मैंने आपको एक बार से कराऊं और याद कर यह वेक्टर ए था यह वेक्टर भी था जो इनके तल पर लेते हूं रॉट टोड को टहुता है और अर जो ध़ rightly Music चीज यह क्या होता भाई या दोनों का Cross प्रोडक्ट होता मतलब जो Cross प्रोडक्ट होगा वही दोनों पर सु STACK होता है आपने Cross प्रोडक्ट है einfach ना किया प्ड़ाता है á pre divinerà एकी प्रॉडबर एक बिस दिटा B दोनों पर लंबव सदिश की जिसा का सिकांग सदिश ठीक है, तो YN-CAP कम आन निकालते हैं या तो ऐसे कह सकते हैं, YN-CAP बराबर A x B upon में A B ठीक है, तो पहले आपको क्या चाहिए A x B चाहिए, तो पहले मैं A x B निकाल लीता हूं एक क्रॉस भी निकालने का तरीका बताये थे इस आर्डिक लगाओ आई कैप, जे कैप और के कैप लिखते हो अब बता वेक्टर A में आई के लिए 3, 2, माइनस एक आया है वेक्टर B में 12, 5, माइनस 5 आया है इसको कैलकुलेट करोगे आप तो आई कैप लेने पर ये और ये लाइन कैंसिल माइनस का 10, माइनस माइनस प्लस का 5 हो जाएगा इसके बाद, प्लस आई कैप के बाद अगला माइनस जे कैप लोगे ये कैंसिल, ये कैंसिल गित्ता हैगा माइनस का 15, माइनस माइनस प्लस का 12 जो लोग देखो यह सब चीन नहीं समझ पा रहे हैं लोग जाकर पहले इसकी थियोरी पढ़ लो उसके वीडियो उस पढ़े हों तीन चार पार्ट तब समझ में आएगा प्लस माइनस फिर प्लस का के कैप लोगे भाई जब प्लस के कैप लोगे तो यह कैंसिल हो गया 15 माइनस का 24 ठीक है तो बताओ यहां से कितना आजाएगा माइनस का 5 आई कैप यह हो जाएगा माइनस माइनस प्लस का 3J कैप यह हो जाएगा वही है 15 से 24 गटाओ तो माइनस का 9 K कैप यह किसका आमान निगला है A क्रॉस B का आमान अच्छा बताओ यहां पे वेक्टर A का परिमार A क आमान केतना होगा एक एमान के लिए हम लोग रूड ऑफ ऑङ कैप के गुढ़ां की रूद आप सो चा यह और दो दो फिख elles uploading एक्सोच फिरली J-CAP के गुडांग कवर के 25 K-CAP के गुडांग कवर के 25 तो यह हो जाएगा 194 क्यों भाई सही है ना 25-25-25 और 144-94 हमने दोनों पे लंब सदिस N-CAP के बराबर में क्या पड़ा है A-CROUS B या PON में A-B ठीक है तो N-CAP is equals to A-CROUS B का मान हमने अलग से निकाला कितना आया था माइनस 5 आई माइनस 5 आई है प्लस 3J माइनस 9 K प्लस का 3J माइनस का 9 K अप आउन में दोनों को एक ही रूड में लग देते है 14 गुड़ते 194 यही इसका अंसर हो जाएगा चाहो तो गुड़ा भाग आगे 2-3 लाइन और कर सकते हो लंब सदिस मतलब यहन कैप निकालना है यह कोश्चन कभी पूछे तो याद रखना ठीक है आगे बढ़ें फिर पताओ यह मिटा दे आगे चले चलिए एक सवाल और ले लेते हैं फिर आपका सदिस बिसलेशन समाप्त हो जाएगा इसके बाद हम प्रच्षेप गती का कुछ वीडियो लेके आएंगे सर्कुलर मोशन पढ़ाएंगे नदी पार करना चाता लगाना सब कुछ सिखा देंगे तुम लोग को ठीक है यदि वेक्टर ए बराबर यदि वेक्टर ए बराबर त्री आई कैप प्लस का टू जे कैप माइनस का फाइब के कैप और इसके बाद दूसरा वेक्टर बी दिया गया है दूसरा वेक्टर बी बराबर दिया गया फाइब आई कैप प्लस का 2J कैप माइनस का 6K कैप ठीक है तो उनसे पूछा वेक्टर A प्लस वेक्टर B और वेक्टर A माइनस वेक्टर B के बीच का कौन बताओ वेक्टर A प्लस वेक्टर B और दूसरा है वेक्टर A माइनस वेक्टर B के बीच का कौन बताना है तो वेक्टर A प्लस वेक्टर B को हम माल लेते हैं जोडने, पर जो आएगा उनगा बेक्टर P होगा, में अपनी जोड़्चा आने के लिग मैंद का टू आई के दो से दो जाएगा जीरो हो जाएगा माइनस फाइट से इसको घटाओ गए तो प्लस का हो जाएगा के कैप के वल यह बचेगा ठीक है अगर उसके बाद समझो वेक्टर पी यह तो इसका परिमार कितना होगा रूट आफ बताओ कितना होगा आठ का स्क्वार च 64, 4 का 16, 11 का 121, 64, 16 होगया 80, 80 और 122 जोड़ों के तो रूट 201 आएगा ठीक है इसी तरह से बताओ इसका परिमार हम केवल क्यू का मान निकाले तो कितना हो जाएगा रूट आफ चार प्लस एक कितना आ गया बताओ पांच ना अब हमें इन दोनों के बीच का अंगल यही पलते हो ना क्यों भाई तो पी डॉट क्यू का मान इन दोनों का डॉट प्रोड़क्ट करोगे तो आट दूनी माइनस का 16 बहुत डारिट कर रहे हैं समझ में ना आए तो पैसा नहीं वापस होगा अब इतने कुश्चन लगा चुकि एतना डारिट करने का हमें अधिक दो सो एक पंचे कित्ता हो जाएगा पांसो पांच तो थीटा बराबर हो जाएगा कॉस इन वर्स माइनस का 27 बटा रूट पांसो पांच ठीक है तो आज की पार्ट साला यहीं पे खतम होती है अगर यह वीडियो पसंद आया हो तो ज्यादा ज्यादा लोगों तक सेयर कर द पहले आप अपने मुबाइल में पेलिग्राम डाउनलोड करके उस पर रेजिस्टर करिए तब आप जा पाएंगे वहां पर ठीक है और वहां से फिर जो है आपको नोट्स वगारा मिलती रहेगी मन लगा के पढ़ाई करते रहेंगे सभी दोस्तों तक सेयर और कर दिया करो भई ठीक है और अगर दिखो इतने वेक्टर के कोश्चन लगाए है इसके कोश्चन के बाद कोश्चन ना आए तो हमारा एक वाट्स अप नंबर है फिर से लिख दे रहा हूं 9451577384 इस पर आप कोई भी कोश्चन कहीं का भी कोश्चन वाट्स अप कर सकते हो फोन मत करना भाई परिसान हो जाते हैं थोड़ा सा फोन करते हो तुम लोग तो इस पर आपके वाट्स अप करिए और इस नंबर पर वाट्स अप का मैं जवाब भी दूंगा ठीक है चलिए फिर मिलता हम अगले वीडियो में तब तक आप लोग पढ़ाई लिकाई जाई रखिए अब ख्यार लखी गए तब तक लिए से बाई बाई टेक चैर